हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग डेली बहुत ही शानदार प्रश्नों को देख रहे हैं और आप लोगों को क्लासेस अच्छे से समझ में आ रही होंगी, ऐसा उम्मीद है मुझे। तो चलिए बच्चा लोग शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। और आज का क्लास भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके मैक्सिमम पॉइंट पढ़े हुए हैं तो आप लोगों को सॉल्व करने में समस्या नहीं होगी। पहला कह रहा है, सर्विस स्टेशन पर मोटर कारों के प्रदूषण जांच में निम्नलिखित में से किसकी पहचान तथा उसकी मात्रा को मापा जाता है? आपको बताना है सर्विस स्टेशन पर मोटर कारों के प्रदूषण जांच में निम्नलिखित में से किसकी पहचान तथा उसकी मात्रा को मापा जाता है। पहला कह रहा है सीसा तथा कार्बन कण, दूसरा कह रहा है नाइट्रोजन तथा सल्फर की ऑक्साइड, तीसरा कह रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड और चौथा कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। बताएंगे बच्चा लोग इनमें से किसका जांच किया जाता है मोटर कारों के प्रदूषण में? आप सभी को इसका उत्तर पता होगा, because ये आम जनजीवन से जुड़ी हुई बातें हैं और मोस्टली चीज़ें पता रहती हैं ये सब। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है, सीसा और कार्बन के कण की जांच होती है सर्विस स्टेशनों पर कि मोटर कार जो है ये कितना ज़्यादा सीसे और कार्बन का उत्सर्जन कर रहे हैं। अगला देखिए, अंटार्कटिका के परत पर सर्वाधिक विनाश किस माह में होता है? आप लोगों को क्लास में पढ़ाई थी बहुत अच्छे से कि किस माह में अंटार्कटिका पर ओजोन होल होता है, ओजोन होल क्यों होता है, सब कुछ मैंने बताया था। पहला कह रहा है दिसंबर तथा जनवरी, दूसरा कह रहा है अक्टूबर तथा नवंबर, तीसरा कह रहा है सितंबर तथा अक्टूबर और चौथा कह रहा है अगस्त तथा सितंबर। आपके सामने ऑप्शन है और आपको बताना है। आपको मैंने बताया था कि पृथ्वी गोल है, पृथ्वी के बीच में है ज़ीरो डिग्री जिसको भूमध्य रेखा कहते हैं, यहाँ पे है साढ़े तेईस डिग्री आपका और यहाँ पे है आपका साढ़े तेईस, इसको कहते हैं मकर रेखा और उसको कहते हैं कर्क रेखा। जो सूर्य है वो या पृथ्वी का यही हिस्सा सूर्य के सामने होता है और आप सभी को पता होगा कि अंटार्कटिका यहाँ पे है दक्षिणी ध्रुव और आर्कटिक यहाँ पे है उत्तरी ध्रुव। जब सूर्य उत्तरायण होते हैं उस समय सितंबर अक्टूबर का टाइम होता है और उस समय यहाँ पे ठंडी की शुरुआत होती है। उत्तरी गोलार्ध में ठंडी की शुरुआत होती है सितंबर अक्टूबर में और सितंबर अक्टूबर में दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी की शुरुआत होती है, यानी कि पूरी ठंडी ख़त्म हो चुकी होती है और यहाँ पे ठंडी जो है वो तरीके से कहिए कि वो ख़त्म हो चुकी है, तो गर्मी की शुरुआत हो रही है। और आपको मैंने बताया था कि जो ओजोन में होल है वो अंटार्कटिका पे ठंडक में होता है। ठंडक के टाइम में क्यों होता है? ध्रुवीय भंवर सक्रिय हो जाते हैं, आसमान में ठंडा होने की वजह से समताप मंडल में बादलों का निर्माण होता है, क्लोरीन जैसे सक्रिय गैसों का यहाँ पे आकर्षण होने लगता है और इन तीनों कारणों से यहाँ पे ओजोन में होल होता है और ये ठंडक में होता है, यानी कि पूरे ठंडक में होल होता रहता है और जब ठंडक ख़त्म होती है तब ये होल यहाँ पे दिखाई देता है।
यानी कि यहाँ पे ठंडक कब ख़त्म होगा? तो यहाँ पे ठंडक सितंबर अक्टूबर में ख़त्म होगा। जब उत्तरी गोलार्ध में शुरू होगा तब यहाँ पे ख़त्म होगा। सितंबर अक्टूबर में यहाँ बसंत ऋतु होगा, यानी कि यहाँ पे गर्मी आएगी, और यहाँ पे शरद ऋतु होगा, यहाँ पे ठंडी शुरू होगी। तो आपको मैंने बताया था अंटार्कटिका पे जब वहाँ की ठंडी ख़त्म हो रही होती है, यानी कि वहाँ के बसंत में सबसे ज़्यादा बड़ा होल दिखता है। और बसंत ऋतु वहाँ पे कब आता है? सितंबर अक्टूबर में आता है, जो कि वहाँ पे ठंडी ख़त्म हो जाती है और उसके बाद वहाँ पे गर्मी शुरू हो जाती है। और सेम अपोजिट अगर बात करेंगे तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा होल आपको देखने को कम मिलेगा। तो निश्चित ही वही सिचुएशन यहाँ भी होगा। जब यहाँ पे ठंडी ख़त्म हो रही होगी और बसंत ऋतु आएगा तो सबसे बड़ा होल आपको आर्कटिक पर देखने को मिलेगा। और भारत के उत्तरी गोलार्ध में बसंत ऋतु आप सभी को पता होगा कब आता है, मार्च अप्रैल में। मार्च अप्रैल का महीना जो होता है ये बसंत ऋतु का होता है उत्तरी गोलार्ध में। सितंबर अक्टूबर का जो महीना होता है ये दक्षिणी गोलार्ध में बसंत ऋतु का होता है। तो जब भी पूछे दक्षिणी गोलार्ध में कब होगा होल, तो सितंबर अक्टूबर में। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा होल कब होगा, मार्च अप्रैल में। उम्मीद है बात समझ में आई होगी। क्लास में मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई थी कि ओजोन क्या है, ओजोन में होल क्यों होता है, कब सबसे ज़्यादा होता है। देखिए आपके सामने आ गया अगला क्वेश्चन। उत्तरी गोलार्ध में ओजोन परत के विनाश की स्थिति किस माह के बीच देखी जा सकती है? अभी अभी मैंने आपको समझा दिया है और बता भी दिया है सारी बातें कि जब यहाँ पे गर्मी की शुरुआत होगी तब सबसे बड़ा होल दिखेगा, यानी कि इस समय मार्च अप्रैल आपका मार्च चल रहा है, इसका मतलब इस टाइम में आपके उत्तरी गोलार्ध में ओजोन में होल सबसे बड़ा आर्कटिक वृत्त पे देखने को मिलेगा। तो आपका ऑप्शन क्या हो गया है, मार्च अप्रैल हो गया है। सभी को पता है इस समय यहाँ पे गर्मी शुरू हो गई है और इस समय पूरे ठंडक का जो क्लोरीन और बादलों के गैस और ध्रुवीय भंवर की वजह से जो ओजोन में होल हुआ होगा वो सबसे बड़ा होल इस समय देखने को मिलेगा। अगला देखिए, मोटर वाहनों से निकलने वाली निम्नलिखित में से कौन सी एक मुख्य प्रदूषक गैस है? मोटर वाहनों से जो गैसें निकलती हैं उसमें सबसे मेन गैस कौन सा है जो प्रदूषक गैस है? पहला कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा कह रहा है मार्स गैस, तीसरा कह रहा है नाइट्रोजन ऑक्साइड और चौथा और आपका कह रहा है कि कार्बन मोनोऑक्साइड भी है तीसरे नंबर पे। तो बताएंगे इनमें से कौन सा है जो मोटर वाहनों से निकलने वाला एक प्रमुख प्रदूषक गैस है। तो मैंने आपको बताया था कि सबसे ज़्यादा जो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है ये किससे निकलता है, मोटर वाहनों से निकलता है। जब ईंधनों का सही से दहन नहीं होता है तब आपका कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। तो यह क्या हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड, जो काफ़ी घातक गैस है, इसको दम घोटू गैस भी कहते हैं। ऑक्सीजन के साथ 300 गुना ज़्यादा तेज़ी से क्रिया करके व्यक्ति के हीमोग्लोबिन में घुल जाता है और दम घुटने लगता है, इसीलिए इसको दम घोटू गैस भी कहते हैं। ईंधनों के कम दहन से ये बनते हैं।
अगला देखिए, अम्ल वर्षा होती है। अम्ल वर्षा क्यों होती है? अम्ल वर्षा के लिए क्या रीज़न है? कारखानों से होती है, पेट्रोल से होती है, कोयले के जलने से होता है या लकड़ी से होता है? आपको बताना इनमें सबसे बड़ा रीज़न। ये सारे रीज़न होते हैं, आप पता है, लेकिन सबसे बड़ा रीज़न क्या है अम्ल वर्षा का? तो आप सभी को पता होगा कि अम्ल वर्षा की समस्या हमें कब से देखने को मिला है? जब से बहुत ज़्यादा औद्योगिकरण हो गया है। तो औद्योगिकरण यानी कि कारखाने सबसे ज़्यादा अम्ल वर्षा के लिए ज़िम्मेदार होते हैं। बाकी चीज़ें भी हैं लेकिन ये उतना नहीं है जितना कारखाने हैं, इनका सबसे बड़ा रोल होता है। अगला देखिए, तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है। अगर बहुत ज़्यादा कोई तालाब में तैरता है तो उसकी स्किन जल जाती है, स्किन बर्न हो जाता है। क्यों? और रक्त किरणों के कारण, क्लोरीन के कारण, उष्मा के कारण या परावैगनी किरणों के कारण। बताएंगे बच्चा लोग, तालाब में बहुत ज़्यादा अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं तो आपकी स्किन जल सकती है। और इसके लिए क्या होगा रीज़न? इसके लिए रीज़न है क्लोरीन के कारण। क्लोरीन के कारण ही आपकी स्किन में एक तरीके से कि जल सकता है। अगला आपको बताना है, फुफ्फुस धूलिमयता से वे श्रमिक रोगग्रस्त होते हैं जो मुख्यतः कार्य करते हैं किसमें? चर्म रोग उद्योग में, कोयला खनन उद्योग में, मद्य निर्माणशालाओं में या सीसा उद्योग में। बताएंगे बच्चा लोग क्या हो जाएगा आपका? याद रखेंगे क्या हो जाएगा बच्चा लोग। तो आपका ऑप्शन नंबर जो दो है आपका कोयले खनन के उद्योग से। फुफ्फुस मतलब होता है जो आपके सांस नली है, इसमें धूल कण के जम आने की वजह से अगर वो जम जाते हैं, बहुत ज़्यादा धूल कण आपके गले में यानी कि सांस नली में चले जाते हैं तो आपको जो बीमारी होगी वो कौन सी होगी? फुफ्फुस धूलिमयता। ये कौन से बीमार कहाँ होगा? अगर आप कोयले के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा काम करें, क्योंकि कोयला तोड़ने से, उसको यूज़ करने से उसमें से राख निकलता है, धुआं निकलता है, तो वो जो राख होता है, जैसे अक्सर देखिए बच्चे कोयला तोड़ते थे, अभी सरकार ने बैन कर दिया कि बच्चे कोयला नहीं तोड़ेंगे, क्योंकि तोड़ने से उससे जो छोटे छोटे कण निकलते थे काले काले, वो जाके श्वास नली में बैठ जाते थे और बड़ी बीमारी का कारण बनते थे। तो ये लिए आप क्या हो गया आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। कोयला खनन उद्योग से अगर कोयले का खनन करें वहाँ भी बहुत ज़्यादा कोयले के धूल कण उड़ते हैं। अगर आप कोयले को तोड़ रहे हैं इन भट्टों पे, वहाँ भी बहुत ज़्यादा कोयले के धूल कण उड़ते हैं और ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। इससे होता है फुफ्फुस धूलिमयता। ये आयोग के द्वारा कई बार पूछा गया लोगों को जागरूक करने के लिए। अगला देखिए, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला देश है जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव रखा था? इनमें से कौन सा देश है जिसने पहली बार ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए कार्बन टैक्स लगाने की बात करी थी? पहला कह रहा है ऑस्ट्रेलिया, दूसरा कह रहा है जर्मनी, तीसरा कह रहा है जापान और चौथा कह रहा है न्यूजीलैंड। बताएंगे बच्चा लोग कौन सा देश हो सकता है जो कहेगा कि ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है इसलिए कार्बन टैक्स लगाना चाहिए ताकि लोग कार्बन का उत्सर्जन कम करें, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग में साठ परसेंट का योगदान कार्बन का होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है, न्यूजीलैंड। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय समुद्री तट जल के प्रदूषण का प्रमुख कारण क्या है? आपके जो भारत के आसपास के समुद्री तट हैं उनके जल में जो प्रदूषण हो रहा है उसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार कारण क्या है? तेल का फैल जाना, नगर पालिका द्वारा कूड़ा विसर्जन, औद्योगिक बहिस्राव या वायु विलय। बताएंगे क्या सबसे बड़ा रीज़न है भारत में समुद्र के तटीय क्षेत्रों के प्रदूषित होने का। जानते होंगे बच्चा लोग कि जितने समुद्र तटीय इलाके होते हैं वो सारे मोस्टली बंदरगाह नगर होते हैं, मोस्टली वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पे उद्योग धंधे होते हैं, उत्पादन का काम होता है, वहाँ से चीज़ें बाहर जाती हैं, बाहर से कच्चा माल जो आता है उसको भी रिफाइन किया जाता है, तो यानी कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा उद्योग धंधे डेवलप होते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में आप मुंबई ले लीजिए, आप गुजरात के तट के बहुत सारे हैं आपके नगर ले सकते हैं, आपके विशाखापत्तनम वगैरह सब आपके कितने ज़्यादा इंडस्ट्रियल नगर हैं। तो यहाँ से बहुत बड़े पैमाने पे डेली मतलब कितने टन के टन कचड़े एक एक उद्योगों से निकलते हैं और वो सारे समुद्र में डाल दिए जाते हैं। तो सबसे बड़ा रीज़न क्या है? औद्योगिक बहिष्राव। जब से उद्योग धंधे आए हैं आधुनिक, तभी से सबसे ज़्यादा समस्या हो रही है, मिट्टी में भी, जल में भी, वायु में भी और मानव के स्वास्थ्य पर भी। अगला देखिए, फ्लाई ऐश प्रदूषक दहन उत्पादक है जो प्राप्त होता है किसको जलाने से। फ्लाई ऐश आप लोगों ने पढ़ा है, ये भी पढ़ा है कि कहाँ कहाँ से फ्लाई ऐश निकलते हैं और इनके कणों के आकार पे इनको अलग अलग नाम और दिया गया है। तो बताएंगे कोल को जलाने से, चारकोल को जलाने से, डीजल को जलाने से या सीएनजी को जलाने से। तो आप सभी को पता होगा कि सीएनजी सबसे कम प्रदूषण करता है, आपका डीजल से भी उतना ज़्यादा फ्लाई ऐश वगैरह नहीं निकलेंगे। ये आपके बड़े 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 टुकड़े होते हैं, कण होते हैं जो हवा में उड़ते रहते हैं। तो आपका क्या है, सबसे बड़ा रीज़न कोयला होता है। इसके अलावा लकड़ी जलाना, घर से निकलने वाले जो मतलब खेतों से निकलने वाले जो अपशिष्ट हैं उनको जलाना, ऐसी चीज़ों को जलाने से जो राख निकलते हैं उसी को हम फ्लाई ऐश कहते हैं, जो हवा में तैरते रहते हैं और बहुत सारी समस्याएं क्रिएट करते हैं। अगला देखिए, वायुमंडल में किस देश में सर्व सर्वा सॉरी वायुमंडल में किस देश में सर्वप्रथम अम्लीय वर्षा हुई थी? आपको बताना है सबसे पहले कहाँ पे अम्ल वर्षा हुई थी। पहली बार कहीं हुआ होगा, उसके बाद अन्य जगहों पे भी देखा गया होगा। नॉर्वे में 1973 में, स्वीडन में 1972 में, या आपका इंग्लैंड में 1970 में, या फ्रांस में 1970 में। बताएंगे बच्चा लोग, वायुमंडल में किस देश में सर्वप्रथम अम्लीय वर्षा हुई थी? याद रखेंगे, आपको पता है कि समस्या करता है इंग्लैंड, लेकिन दिक्कत किसको होती है? स्वीडन को और नॉर्वे को होती है। तो सबसे पहली बार स्वीडन में 1972 में अम्ल वर्षा देखने को मिला, उसके बाद अन्य जगहों पे होने लगा। वर्तमान में सबसे ज़्यादा जो प्रभावित है अम्ल वर्षा से वो नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड ही है, जिसकी जिसके लिए रीज़न कौन है, जिम्मेदार कौन है? ब्रिटेन है। मैंने आपको पढ़ाया भी था क्लास में बहुत अच्छे से सारी चीज़ें।
अगला देखिए, स्मोक सिटी ऑफ इंडिया की उपमा किसे प्रदान की जाती है? कौन से शहर को हम कहते हैं स्मॉग सिटी ऑफ इंडिया? पहला कह रहा है दिल्ली, दूसरा कह रहा है मुंबई, तीसरा कह रहा है कोलकाता और चौथा कह रहा है कानपुर। बताएंगे बच्चा लोग स्मॉग सिटी ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? और ये भी आपके लिए काफ़ी शानदार प्रश्न है, बहुत पुराना है लेकिन याद रखिएगा, बहुत पहले जब लोगों के अंदर जागरूकता नहीं थी, बीड़ी सिगरेट पीने का इतना चलन हो गया, इतना चलन हो गया, मूवीज़ से लेकर के रियल ज़िंदगी में जब तक लोग सिगरेट नहीं पीते थे उन्हें मतलब जो है अजीब ही लगता रहा होगा, पता नहीं वो कौन सा फैशन था कि हर व्यक्ति पीने लगा था। और कोलकाता में इतना ज़्यादा लोग सिगरेट पीने लगे कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा वायु प्रदूषण होने लगा सिगरेट की वजह से, और ये समस्या धुंध की तरह सामने आया, इसीलिए इसको कहा गया स्मॉग सिटी। आपका क्या हो जाएगा, कोलकाता को स्मॉग सिटी कहा गया था वहाँ के युवाओं के बहुत ज़्यादा धूम्रपान करने की वजह से। अगला क्वेश्चन देखिए, स्टोन कैंसर जैसे खतरे का प्रमुख कारण किसे माना जाता है? स्टोन कैंसर जैसे खतरे के लिए किसे जिम्मेदार माना जाता है? अम्ल वर्षा को, ग्रीन हाउस प्रभाव को, ब्राउन हेज प्रभाव को या वैश्विक तापन को, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग को। तो आप सभी को मैंने बताया था पत्थर तोड़ने वाली गैस, अम्ल वर्षा करने वाली गैस, आप सभी को पता है कौन हो जाता है अम्ल वर्षा। इसकी वजह से पत्थर का क्षरण होता है, टूट जाते हैं, मकान टूट जाते हैं, आपके पाइपलाइन टूट जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें नष्ट हो जाती हैं। इसी को पत्थर तोड़ने वाली गैस भी कहते हैं, इसी को स्टोन कैंसर भी कहते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। जैसे ताजमहल का जो मतलब क्षरण हो रहा है, ह्रास हो रहा है, इसी की वजह से हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन धूम्र नगर के नाम से जाना जाता है? इसमें से कौन है जो धूम्र नगर के नाम से जाना जाता है? दिल्ली, शिकागो, लंदन या न्यूयॉर्क? फटाफट देंगे जवाब, बहुत ही शानदार प्रश्न है। और ये भी जैसे इंडिया का कोलकाता था, बहुत ज़्यादा धूम्रपान करने की वजह से फेमस हुआ, वैसे ही आपका जो ऑप्शन नंबर थ्री है न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क या शिकागो, थोड़ा सा चलिए हम शिकागो को कर रहे हैं, इसको हम एक बार और भी देख लेंगे। शिकागो यानी कि बहुत ज़्यादा धूम्रपान करने की वजह से वहाँ पे भी बड़ी समस्या हो गई थी युवाओं के अंदर। तो ये जो आपका शिकागो है इसको वर्ल्ड स्तर पे धूम्रपान करने की वजह से धूम्र नगर कहा जाता है। चलिए अगला देखते हैं, डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। डॉब्सन इकाई का उपयोग किस लिए किया जाता है? आप लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ाया है मैंने। पृथ्वी की मोटाई मापने के लिए, हीरो की मोटाई मापने के लिए, ओजोन परत की मोटाई मापने के लिए या शोर को मापने के लिए। तो बच्चा लोग आपको याद होगा मैंने कहा था कि 300 डॉब्सन यूनिट जब रहता है, 300 डॉब्सन यूनिट जब रहता है तो ये अच्छा ओजोन परत का अगर मोटाई 300 डॉब्सन यूनिट है तो अच्छा है। लेकिन अगर इसकी जो मतलब मोटाई है वो 220 डॉप्सन हो गया, यूनिट 220 डॉप्सन हो गया, तो इसका मतलब वहाँ पे ओजोन का क्षरण हो रहा है या हो गया है। तो याद रखिएगा संतुलित जो डॉप्सन की मोटाई होनी चाहिए ओजोन परत की डॉप्सन में 300 यूनिट होनी चाहिए। अगर 220 आ गया इसका मतलब होल हो गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही है? ओजोन परत की मोटाई मापी जाती है डॉप्सन में। जुगाली करने वाले पशुओं से जिस ग्रीन हाउस गैस का निस्तारण होता है वो कौन सा है? आप सभी को पता है कि जुगाली करने वाले गैस कौन सा, मतलब जो जीव है वो कौन सी गैस निकालते हैं। मीथेन है, सी सी एफ सी है, नाइट्रस ऑक्साइड है या कार्बन डाइऑक्साइड है। आप लोगों को मैंने कहा था जितने भी जीव सेलुलोज का पाचन करते होंगे या जहाँ भी वनस्पतियाँ जीव जंतु सड़ते होंगे, खास करके वनस्पतियाँ सड़ती होंगी, वहाँ से ओजोन निकलेगा। जैसे धान के खेत में देखिए बहुत ज़्यादा नमी रहती है, धान की पत्तियाँ सड़ती हैं तो धान के खेत से ओजोन निकलता है। जो पशु हैं हरा चारा खाते हैं और वो खड़ा खा लेते हैं, फिर बाद में उसका पाचन करते हैं जुगाली करके, तो वहाँ से भी मीथेन निकलता है। आपके जो दीमक होते हैं ये भी पेड़ों के देखिए टहनियों में चिपके रहते हैं और पेड़ों के छाल को खाते हैं, जिससे वो भी सेलुलोज खा रहे हैं, तो वो भी क्या करेंगे, निकालेंगे मीथेन। जितनी दलदली भूमि है, वेटलैंड्स हैं, वहाँ भी वनस्पतियाँ सड़ती हैं तो वहाँ से भी आपका मीथेन निकलेगा। कोयले आपकी वनस्पतियों के ही दबने से बनते हैं तो वहाँ से भी मीथेन निकलता है। तो जहाँ भी वनस्पतियों का टूटना फूटना सड़ना गलना चलेगा वहाँ से मीथेन गैस निकलता है। याद रखेंगे ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चा लोग, कह रहा है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की एक रिपोर्ट के अनुसार एक भूरे रंग की धुएँ अथवा एशियाई भूरे रंग का बादल जो एशिया के मिलियन वर्ग किलोमीटर आकाश पर आच्छादित है, तबाही मचा सकता है। वर्षा के रूप में, अनाज उत्पादन में, मानवीय स्वास्थ्य के क्षेत्र में या उपरोक्त सभी में। बताएंगे किस किस क्षेत्र में नुकसान पहुंचा सकता है। यूएनडीपी के अनुसार कह रहा है कि आपका आ, एक भूरे रंग की धुंध अथवा एशियाई भूरे रंग का बादल जो एशिया के 10 मिलियन वर्ग किलोमीटर आकाश में आच्छादित है, तबाही मचा सकता है। तो निश्चित ही ये कहाँ कहाँ तबाही मचाएगा, सभी क्षेत्र में मचाएगा। वर्षा के रूप में आएगा तो अनाज के उत्पादन को भी तो प्रभावित करेगा, मानव स्वास्थ्य को भी करेगा, यानी कि सभी को करेगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। जो सही सुमेलित नहीं है, असुमेलित है, असुमेलित है यानी कि सही सुमेलित नहीं है, उसकी पहचान करनी है। और ये भी सब आपका पड़ा हुआ है, आयोग के द्वारा देखिए पूछे गए हैं ये प्रश्न। इटाई इटाई रोग क्या ये कैडमियम के प्रदूषण से होता है? दूसरा कह रहा है मिनी माता रोग क्या ये पारा के प्रदूषण से होता है? तीसरा कह रहा है नॉक्सी रोग क्या ये सीसा प्रदूषण से होता है? और चौथा कह रहा है ब्लू बेबी सिंड्रोम क्या ये नाइट्रेट के प्रदूषण से होता है?
फटाफट बताएंगे बच्चा लोग कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। सब आपका पढ़ा हुआ है, सारा क्लास में पढ़ाया है मैंने आपको। ये सारे जल में घुल जाते हैं, भारी पदार्थ हैं और इनके सेवन से मानव को समस्याएं होती हैं, जिसमें आपका तीसरा सही सुमेलित नहीं है। बाकी बातें बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इटाई इटाई रोग कैडमियम, मिनीमाता पारा, ब्लू बेबी सिंड्रोम नाइट्रेट के प्रदूषण से होता है और ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आयोग के द्वारा पूछी जाती हैं। ये आपकी साइंस का पोर्शन भी है। अगला देखिए, मानव जनित पर्यावरण प्रदूषक कहलाते हैं। अगर मानव की वजह से पर्यावरण में प्रदूषण हो रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे? परजैविक कहेंगे, हुमेलिक कहेंगे, प्रतिजैविक कहेंगे या एंथ्रोएजेनिक कहेंगे? बताइए, मानव की वजह से अगर पर्यावरण में प्रदूषण हो रहा है तो उसे क्या कहेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बच्चा लोग, आपका कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल सही है, एंथ्रोएजेनिक कहेंगे अगर मानव की वजह से पर्यावरण में प्रदूषण उत्पन्न होता है तो। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है पेयजल में संख्या प्रदूषण सर्वाधिक है, यानी कि पेयजल में सबसे ज़्यादा प्रदूषण कहाँ पे है? पेयजल में सबसे ज़्यादा प्रदूषण कहाँ है? चेन्नई, कानपुर, दिल्ली या मुंबई? फटाफट उत्तर दीजिएगा, सबसे ज़्यादा पेयजल कहाँ का प्रदूषित है? और आप सभी को इसका उत्तर पता होना चाहिए। मुझे पता है कि दो में आप लोग अटकेंगे, एक दिल्ली और एक कानपुर, और इन दोनों में मतलब जो है संभावनाएं बिल्कुल बनती हैं। तो इसमें से आपका जो सही है वो है कानपुर, बहुत ज़्यादा प्रदूषित शहर है आपका कानपुर। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है। दिल्ली की हवा में ज़्यादा समस्या है, कानपुर के पानी और हवा दोनों में समस्या है। औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है। औद्योगिक मलबे से सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण होता है। चमड़ा उद्योग में से, कागज उद्योग से, रेयान उद्योग से या वस्त्र उद्योग से, इनमें से कौन से उद्योग से सबसे ज़्यादा रासायनिक प्रदूषण होता है आपको वो बताना है। और ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आप सभी को पता होगा कानपुर में सबसे ज़्यादा प्रदूषण किसकी वजह से है? चमड़ा उद्योग की वजह से है, यानी कि चमड़े उद्योग से सबसे ज़्यादा रासायनिक जो है वो प्रदूषण देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल सही है। विश्व की हरित गृह गैसों में भारत का अधिक अधिभाग कितना है? यानी कि जो टोटल विश्व में ग्रीन हाउस इफेक्ट है उसमें भारत कितना योगदान देता है, आपको ये बताना है। <clears throat> आपके सामने ऑप्शन है एक प्रतिशत, दो प्रतिशत, तीन प्रतिशत या पाँच प्रतिशत। बताएंगे बच्चा लोग क्या हो जाएगा? तो याद रखेंगे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। एक प्रतिशत का योगदान आपका देश भी ग्लोबल वार्मिंग में करता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है। किस तत्व के लगातार संपर्क के कारण ब्लैक फुट नामक रोग हो जाता है? कौन से तत्व के अगर आप लगातार संपर्क में हैं यानी कि उसका सेवन कर रहे हैं तो आपको ब्लैक फुट नामक रोग हो जाएगा। आर्सेनिक है, नाइट्रेट है, कैडमियम है या पारा है? फटाफट उत्तर देंगे। कैडमियम आपने देख ही लिया था, पारा भी देख लिया था, नाइट्रेट भी देख लिया था। इन सबसे जो बीमारियां होती हैं आप सभी को वो रट लेना है, बिल्कुल याद कर लेना है बार बार रिवीजन करके। आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, आर्सेनिक। आर्सेनिक रोग से ब्लैक फुट रोग होता है। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट बिल्कुल सही है, इसको याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन के लिए कौन सा देश सर्वाधिक उत्तरदायी है? सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस कौन सा देश उत्पादन करता है? तो आप सभी को पता होगा कि सबसे ज़्यादा जो उत्पादन करता है वो चाइना करता है। लेकिन अगर बात करेंगे प्रति व्यक्ति सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन करता है, तब आपका यूएस हो जाएगा। यानी कि प्रति व्यक्ति सबसे ज़्यादा उत्पादन ये करता है। तो कह रहा है ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के लिए कौन सा देश सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है? तो चूँकि ये प्रति व्यक्ति सबसे ज़्यादा कर रहा है, इसलिए हम कहेंगे कि यूएसए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है। ये कहता है कि सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, सबसे बड़ा हिस्सा किसका है, तब आपका चाइना हो जाता। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा यानी कि प्रति व्यक्ति सबसे ज़्यादा उत्पादन कर रहे हैं, इसलिए आपका यूएसए बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। कोयला, पेट्रोलियम, डीजल आदि का दहन मूल स्रोत है। कोयला, पेट्रोलियम, डीजल आदि का दहन मूल स्रोत है जल प्रदूषण के, वायु प्रदूषण के, भू प्रदूषण के या ध्वनि प्रदूषण के। तो आपको पता ही इन सारे चीज़ों का प्रदूषण ये लोग करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रदूषण ये लोग किसका करेंगे? तो सबसे ज़्यादा वायु प्रदूषण करेंगे। हालांकि जल भी करते हैं, मृदा भी करते हैं। अगर आप जल का कर रहे हैं तो मृदा का ऑटोमेटिक कर रहे हैं, अगर आप मृदा का कर रहे हैं तो जल का ऑटोमेटिक कर रहे हैं, और ध्वनि प्रदूषण भी इनसे होता है। तो सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ये वायु का प्रदूषण करते हैं। तो उम्मीद है बच्चा लोग आपको पढ़ा हुआ रिवीजन हो गया होगा और कुछ नई बातें भी सीखने को मिली होंगी। तो आज के लिए इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे ऐसे ही शानदार प्रश्नों के साथ। Thank you, thank you so much.